स्वागत है दोस्तों इस नए वीडियो में। इस वीडियो में आज हम बात करेंगे ओल्ड पेंशन के संबंध में। सिक्किम उत्तर पूर्व का पहला ऐसा राज्य बन गया है नॉर्थ ईस्ट का, जिन्होंने अपने सभी कर्मचारियों के लिए पुराने पेंशन की सेवा बहाल की है। यह न्यूज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। उन्होंने 1 अप्रैल 2006 या उसके बाद नियुक्त होने वाले सभी कर्मचारियों के लिए फिर से पुरानी पेंशन की व्यवस्था कर दी। उससे पहले के सभी के लिए ओल्ड पेंशन की व्यवस्था ऑलरेडी की जा चुकी है। यह एक बहुत ही महत्वपूर्ण समाचार है या इन्फॉर्मेशन है, सूचना है, जिस हिसाब से लेना है लीजिए, क्योंकि सिक्किम का ओल्ड पेंशन को लागू करना एक डूबते को तिनके का सहारा कह सकते हैं, अंधेरे में एक दिखता हुआ किरण कह सकते हैं सरकारी कर्मचारियों के लिए। और सिक्किम का ये स्वागत योग्य कदम है। अगर किसी भी समाज की नींव को देखा जाए तो उसमें यह देखा जाता है कि सामाजिक सुरक्षा, सोशल सिक्योरिटी कितने अच्छे से उस समाज को प्राप्त है। और इसीलिए अगर विदेशों में देखिएगा तो इसे नाम दिया गया है सोशल सिक्योरिटी सर्विसेज। तो सोशल सिक्योरिटी सर्विस के तहत उन्हें पुरानी पेंशन दी, सॉरी, पेंशन दी जाती है और एक, एक ऐसा स्थायी विकल्प रखा जाता है कि उन्हें एक निश्चित आय मिलते रहे। ऐसे विदेश में भी व्यवस्था की गई है। हालांकि अगर आप ये कह सकते हैं कि यह समाचार या घोषणा उन्होंने किया है चुनाव से पहले, ये होता ही है। इस बात पे मैं कोई बहस नहीं करना चाहता कि इस सरकार ने दिया या उस सरकार ने नहीं दिया, उस सरकार ने दिया और इस सरकार ने नहीं दिया, या ये कितना बड़ा राजनीतिक मुद्दा है या कितना प्रभाव पड़ता है, इस सब की कोई चर्चा नहीं करनी है। क्योंकि जिसने नहीं दिया, जब वो सत्ता में थी तब नहीं दी, आज बोल रही है तो इसका मतलब ये हो सकता है कि वो कह रही कि सत्ता का माहौल देख के कह रही है। जो अभी तक नहीं दिया है वो कल दे सकता है। सब राजनीतिक स्थिति में कुछ भी परिवर्तन हो सकता है, जिस पे मुझे कोई टिप्पणी की ज़रूरत नहीं है। मुझे बस जानकारी और इन्फॉर्मेशन के बारे में सिर्फ और सिर्फ बात करना है। तो सिक्किम उत्तर पूर्व का ऐसा पहला राज्य है जो पुरानी पेंशन योजना अपने कर्मचारियों के ला, के लिए लागू किया है और ये बहुत ही अच्छा कदम है क्योंकि पुरानी पेंशन सरकारी कर्मचारियों के लिए मोस्ट ल्यूक्रेटिव पार्ट यानी सबसे लुभावना होता है जिसके लिए वो सरकारी नौकरी में आना चाहते हैं। अन्यथा बाकी बहुत सारी ऐसी चीज़ें नहीं होती कि सरकारी नौकरी आज के डेट में अगर प्रेशर की बात, दबाव की बात की जाए, काम की बात की जाए तो हर सरकारी सेक्टर में भी उतना ही दबाव है, मगर उसके कंपेयर में सैलरी उतनी नहीं प्राप्त होती। तो अगर कोई लुभावनी चीज़ रहती है तो वह रहता है पुरानी पेंशन, अनुकंपा पे दिया जाने वाला नौकरी या एक सामाजिक सुरक्षा या सिक्योरिटी की, जॉब सिक्योरिटी की गारंटी, इन चीज़ों को देखते हुए ही कोई सरकारी नौकरी को ज्वाइन करना चाहता है। अन्यथा प्राइवेट नौकरी इससे कम मेहनत से वो अचीव अच्छे बेहतर है। इससे मैं किसी को कम नहीं आंक रहा हूँ, बशर्ते इन चीज़ों की आवश्यकता सरकारी नौकरी में पड़ती है। तो यह एक स्वागत योग्य कदम था, इसलिए ये जानकारी मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया। वीडियो कैसा लगता है ये ज़रूर बताइए। आजकल मैं प्रयास कर रहा हूँ कि जब तक मैं सामने आके वीडियो ना बनाऊँ तब तक ये वीडियो, तब तक कम से कम वॉइस वाले वीडियोज़ और जानकारियाँ आपको मिलती रहे। मैंने पूछा था पिछले एक पोस्ट में कि लाइव अगर आता हूँ तो कितने लोगों को आवश्यकता है लाइव आने की, ताकि आप डायरेक्टली मुझसे प्रश्न पूछ सकते हो, जहाँ तक होगा मैं लाइव आके जवाब दूंगा। डेट और समय आप लोग तय करिए, उस हिसाब से मैं अपना कंफर्टेबल डेट देख के और एक लाइव आने का प्रयास करूंगा, ताकि प्रश्न और उत्तर लाइव बातचीत हो पाए कि कैसे किस प्रकार से क्या सॉल्यूशन हो सकता है या दिया जा सकता है। मुझे जो जानकारी उसके हिसाब से मैं पूरा प्रयास करूंगा। डेट और समय आप लोग बताइए, जो सबसे ज़्यादा लोग कहेंगे वही डेट और समय तय करेंगे और उसमें लाइव आके आप लोगों से बात करूंगा। बाकी वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब भी करिए। धन्यवाद।